Hello friends, welcome to our channel IAS Darbar discussion में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज nd September है और जैसा मैंने कल भी आपको बताया था कि अब जो Discussion यहाँ पर अपलोड होगा वो फोर्थ अक्टूबर के बाद यानी फिफ्थ अक्टूबर से अप्रॉक्स रहेगा, मंडे होगा और तब से हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे। अभी के लिए ये जो आज का Discussion है उसको आपको सुनना है बहुत ही ध्यान से, because आज का आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों ही। तो जो लोग इस बार एग्ज़ाम नहीं दे रहे हैं वो कंटिन्यू रखेंगे न्यूज़पेपर को पढ़ना। जो लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं वो एटलीस्ट जो न्यूज़ होते हैं प्रीलिम्स ओरिएंटेड उनको ज़रूर देख लेंगे डेली बेसिस पर। भले ही आप एडिटोरियल मत पढ़िए, इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो छोटे न्यूज़ आते हैं जैसे कुछ बॉक्स में बना हुआ आता है, कोई डाटा आ रहा है, तो उन सब चीज़ों को देखते रहना है ताकि क्योंकि एग्ज़ाम में कई चीज़ें आपको मिल जाती हैं, पंद्रह दिन पहले बीस दिन पहले की भी न्यूज़ दिख जाती हैं, तो आप उसको कंटिन्यू करेंगे। और जैसा मैंने आपसे कहा था कि IAS DARBAR का आंसर रिव्यू ग्रुप है टेलीग्राम पर, उसको ज्वाइन कर लीजिए आप में से जिन्होंने भी नहीं किया है। और उस ग्रुप पर आपको डेली बेसिस पर जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस वगैरह होंगे, जैसे मई के करंट अफेयर्स का आज हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है, इसमें अभी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। इसके अलावा जो बाकी करंट अफेयर्स जून जुलाई वगैरह के करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस हैं वो उसी ग्रुप पर डेली बेसिस पे दे दिए जाएंगे, पाँच क्वेश्चन या दस क्वेश्चन करके। तो आप लोग वहाँ पे ज़रूर इन्वॉल्व हो जाइए उस ग्रुप में। जितने लोग यहाँ पर हैं वो उस कुछ दिनों के लिए कम से कम उस ग्रुप में ज़रूर जुड़ जाएं। एक्स्ट्रा Discussion वहाँ पर बिल्कुल ना करें, ये बिल्कुल प्रोहिबिटेड है। मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट कर रही हूँ, कोई भी बातचीत उस ग्रुप पर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको वहाँ पर एक फ्रीडम दिया गया है कि आप चैट कर सकते हैं, आप वहाँ पर अपने आंसर को अपलोड कर सकते हैं, तो इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि आप लोग एक दूसरे से वहाँ पर चैटिंग करेंगे, उसके लिए नहीं है। और वहाँ पे जो काम की चीज़ें हैं वो आपको दी जाएंगी और उसका आप लोग फ़ायदा उठाते रहेंगे। उसके बाद हम लोग अक्टूबर से और अच्छी तरीके से जो भी आपके सजेशंस हैं उन सभी को इंक्लूड करके इस Discussion को फिर से शुरू किया जाएगा। ओके, तो चलिए आज का हम लोग शुरू करते हैं और कोटेशन देख लेते हैं। आज एक बहुत ही अच्छा सा कोटेशन लिया है मैंने, गांधी जी का है, और ये पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ, लेकिन चूँकि इसकी ज़रूरत होती है हमेशा ऐसे कोटेशंस की, हमें खुद भी, तो यहाँ पर कहा है गांधी जी ने, in a gentle way you can shake the world. आप बहुत ही विनम्र तरीके से पूरी दुनिया को हिला सकते हैं। यानी अगर आपको लगता है कि कोई भी चीज़ बहुत टफ है, आप आप कैसे, कुछ लोग हैं जो आईएएस की तैयारी करना चाहते हैं लेकिन वो तैयारी में उतर नहीं पा रहे हैं, कुछ लोग हैं जो होता है कई बार कोचिंग करना चाहते हैं बट उनको लगता है कि परिस्थितियाँ ऐसी हम कोचिंग नहीं कर सकते। ऐसे बहुत सारी टिपिकल सिचुएशन हमारी लाइफ में आती हैं इस तैयारी के दौरान खास करके।
तो वहाँ पर बहुत ही धैर्य का के साथ हमें रहना चाहिए, बहुत ही पेशेंस के साथ रहना चाहिए और हमें एक एक स्टेप आगे लेते जाना चाहिए कि हम किस तरीके से जो हमारी प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करें। उसके लिए पैनिक होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। और ये सेम आपके जो एग्ज़ाम्स हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू या बाकी चीज़ें हैं, इन सब पे भी लागू होता है that you need to gather the patience which required here. तो आइए शुरू करते हैं। आज आपके साथ डिस्कस करेंगे दो आर्टिकल को, Food Insecurity से जुड़ा हुआ होगा और COVID 19 के कुछ इम्पैक्ट। लेकिन उस आर्टिकल की खास बात ये है कि कई सारे नए स्कीम्स को उसमें डिस्कस किया गया है। ठीक है, अभी रिसेंटली एफ जो एफ ए ओ है उनके द्वारा या यूनाइटेड नेशंस के द्वारा कौन-कौन से इनिशिएटिव्स, कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए गए हैं हाल ही में जुलाई वगैरह में, तो उसको उसमें डिस्कस किया गया जो बहुत इंपॉर्टेंट है। wider consumer base करने की बात कही गई है दूसरे आर्टिकल में और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कुछ लोग बोलते हुए नज़र आ रहे हैं कि हमें फिस्कल प्रूडेंस करना चाहिए या प्रिंटिंग ऑफ मनी आप कर सकते हैं, आपको अल्टीमेटली स्पेंडिंग पर ध्यान देना चाहिए। तो उसी चीज़ को यहाँ पर काउंटर करके आर्टिकल लिख रहे हैं राइटर कि क्या होना चाहिए इस समय के सिचुएशन के हिसाब से। तो विल डिस्कस दैट. और आंसर राइटिंग का क्वेश्चन यहीं पर दे दिया गया है, आपको इसको लिखना है और लिख करके फिर ग्रुप पर अपलोड करना है। अपने लिए आंसर लिखा कीजिए प्लीज़। अगर आप डेली आंसर लिख रहे हैं तो इससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, आपकी सोचने की क्षमता बढ़ती है, आपको आपका दिमाग हंग्री होता है किसी ना किसी नए फैक्ट्स को लेने के लिए कि यार अगर ये फैक्ट आया तो मैं क्या लिखूँगा, क्योंकि आंसर लिखते वक्त आपको स्ट्रगल करना पड़ता है, राइट। तो प्लीज़ ये एक्सपेक्टेशन मत रखिए कि आपके आंसर्स को सभी लोग पढ़ें तभी आप आंसर लिखेंगे, आपके आंसर पर सभी जवाब दें तभी आप आंसर लिखेंगे। It's absolutely not like that. आपके अगर एक दो लोग भी आंसर पढ़ रहे हैं तो आप बिल्कुल फ्रीली अपना जो देखिए कुछ जो गलतियाँ आपको बताई गई हैं, किसी को भी बताई जाती हैं, उसको हमें ज़रूर ठीक करने पर ध्यान देना है। और एक यहाँ पर मैं टिप्स हर स्टूडेंट को देना चाहूँगी, इंक्लूडिंग मी। कई चीज़ें होती हैं कई बार हमारी लाइफ में कि हम उसको सुनना नहीं चाहते हैं, वो है हमारे अंदर की कमियाँ। हम सामने वाले से पूछते तो हैं कि आप बताओ मेरे अंदर क्या कमी है, लेकिन अगर वो ये चीज़ चीज़ को बताता है तो हमें बहुत बुरा लगता है। इस चीज़ से हमें कुछ समय के लिए एटलीस्ट जब आप अपनी तैयारी में हैं, आप एक, एक कंपटीशन में उतरे हैं, एक तरीके का यहाँ पर एक बैटल फील्ड है, तो इस समय में हमेशा आप तैयार रहिए अपने लिए क्रिटिसिज्म को सुनने के लिए, बिकॉज़ जितना ज़्यादा हमें क्रिटिसिज्म मिलेगा ना उतना ज़्यादा हम फ्लरिश होंगे, बिकॉज़ उस क्रिटिसिज्म को हम फिर ठीक कर पाएंगे, राइट। तो जिस तरीके से जब मैं आपको यहाँ पे पूछती हूँ कि आप सजेशंस दीजिए, क्या अच्छा है, क्या लग रहा है कि कम है, आप उसको बताइए, तो जाहिर तौर पर वो मेरे इस पूरे डिस्कशन को और ज़्यादा फ्लरिश बनाता है जब आप बताते हैं मुझे किसमें और क्या चीज़ें ऐड करनी चाहिए। तो आंसर राइटिंग के लिए मैं यही कहूँगी कि अपने लिए आंसर लिखना है, डेली एक क्वेश्चन को लिखना है। आप देखेंगे कि within one month you will you will गेन द अप्रोच. आपको पता चल जाएगा कि किस अप्रोच से हमें राइटिंग करना चाहिए। आपकी जो, आपका जो आंसर राइटिंग है वो सही हो जाता है, राइट, आपकी राइटिंग सही हो जाती है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इसीलिए इस पर आपको काम करना चाहिए। अब आइए शुरू करते हैं Discussion को। पहला आर्टिकल है fighting COVID nineteen and food insecurity requires new ideas, robust political will. तो मतलब समझ में आ रहा है हेडलाइन से ही कि नए आइडियाज़ की आज ज़रूरत है फूड सिक्योरिटी और कोविड नाइन्टीन से एक साथ लड़ने के लिए। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है पॉलिटिकल विल, क्योंकि बिना पॉलिटिकल विल के कुछ भी संभव नहीं होता है, राइट। तो यहाँ पे ग्लोबल हंगर से शुरुआत करते हैं कि ग्लोबल हंगर का जो लेवल है वो राइज़ होता जा रहा है दिन ब दिन। खासकर अगर हम एशिया के इकोनॉमिक कंडीशन को देखते हैं, एशिया कंटिनेंट, एशियन कंटिनेंट को देखते हैं, इवन अफ्रीका में भी आप जाके देखें तो जो अननरिश्ड बच्चे हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है। एंड कोविड नाइन्टीन की वजह से, कोविड नाइन्टीन की वजह से एक तो इकोनॉमिक ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा रुक गया, राइट, इकोनॉमिक ग्रोथ पर इसका प्रभाव पड़ा है। और दूसरी तरफ फूड सिक्योरिटी थ्रेटन हो गई है। अब आप यहाँ पर कहेंगे कि भारत में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फूड सिक्योरिटी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एफ सी आई के पास एनफ अबंडेंट फूड ग्रेन है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा रुकना है, ऐसा नहीं होता है। बिल्कुल फूड सिक्योरिटी, आज भारत में फूड सिक्योरिटी के मामले में भारत बहुत आगे है, हमारे पास एनफ अनाज मौजूद हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, जब भी हम, अभी हम आर्टिकल में डिस्कस करने वाले हैं, जब भी हम यहाँ पे बच्चों की बात करते हैं, उनमें फूड देने की बात करते हैं, तो साथ में एक ऑटोमेटिक वर्ड आ जाता है, वो होता है न्यूट्रिशंस। तो न्यूट्रिशंस को भी बच्चों तक पहुँचाना उतना ही बड़ा इम्पॉर्टेंट काम है जितना कि उनको खाना प्रोवाइड करना है। क्योंकि आज जो अगर हम एशिया की बात करते हैं तो एशिया में ज़्यादातर जो सेक्शन है, जो पॉपुलेशन है, वो वल्नरेबल है टुवर्ड्स द क्रॉनिक अंडरफेड पीपल. क्या मतलब होता है क्रॉनिक अंडरफीड पीपल का? ये देखिए प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट कीवर्ड है, ध्यान रखिएगा इसको। इसका मतलब होता है कि ऐसी कंडीशन में जहाँ पर बच्चों को एक करेक्ट बैलेंस अमाउंट में फूड ना मिले, मतलब न्यूट्रिशन का जो एक बैलेंस तय किया जाता है ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा कि इस, ये न्यूट्रिशंस बच्चों को मिलना चाहिए, इस, इस समय पर ये चीज़ें मिलनी चाहिए, तो अगर वो फर्स्ट, ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट थाउजेंड डेज ऑफ लाइफ में उनको अगर ये न्यूट्रिशियस फूड नहीं मिल पाते हैं from the conception of the, of the age of two, resulting in the irreversible stunting and the cognitive and the physical development. तो उससे क्या होता है, ये वेस्टिंग और स्टंटिंग जैसी समस्याएं आने लग जाती है। और यही किसकी वजह से होता है, ये क्रॉनिक अंडरफीड की वजह से होता है, या उनको आप क्रॉनिक अंडरफीड पीपल बोल सकते हैं। ये इस वजह से होता है कि हज़ार दिन तक बच्चों को अगर न्यूट्रिशियस फूड बैलेंस अमाउंट में ना दिया जाए तो बच्चे में स्टंटिंग जैसी समस्याएं आने लग जाती है। और यहाँ पर एक रिपोर्ट है, ये मैंने अलग से लिया है, इस आर्टिकल में नहीं था, ठीक है। तो बताया गया इस रिपोर्ट के द्वारा कि जो क्रॉनिकली अंडरफीड पीपल की संख्या है, जो प्रोजेक्ट किया गया है वो कितना है, ये 2030 तक 2030 तक ये प्रोजेक्ट किया गया है कि साउथ एशिया जो रीजन है, साउदर्न एशिया, वहाँ पर 330 मिलियन पीपल इसके चपेट में आ जाएंगे और इससे वल्नरेबल हो जाएंगे। इसीलिए इस चीज़ को यहाँ पे काउंटर करना बहुत ज़रूरी है, एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है। तो the poorest fifth of society are stunted and a condition that prejudice their future. तो अगर बच्चों में ऐसी दिक्कत, देखिए बच्चे जो होते हैं वो भविष्य होते हैं किसी भी देश का, और अगर बच्चे में ऐसी दिक्कत आने लग जाएगी तो जाहिर तौर पर आगे चल करके जो देश का भविष्य होगा वो उसी तरीके से होगा। So the Pacific Island states have have the world's highest child wasting rate. देखिए हमने अभी साउदर्न एशिया की बात की, वहाँ पर स्टंटिंग रेट बहुत ज़्यादा है, 330 मिलियन हो जाएंगे 2020, ये प्रोजेक्टेड है, बताया गया है। इसके अलावा जब हम पैसिफिक आइलैंड्स की बात करते हैं तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा वेस्टिंग की समस्या है और the East Asia and has world's highest absolute cost of healthy diet. तो यहाँ पे जो हेल्दी डाइट है उसका जो कॉस्टिंग आती है वो बहुत हाई होती है। जब आप इवन आप खुद भी सोचिए कि जब भी आपको प्रोटीन बेस्ड फूड लेना होता है, या फिर आप देखते हैं जब न्यूट्रिशियस फूड के लिए आपको फ्रूट लेना पड़ता है, आपको ग्रेन्स लेने पड़ते हैं ना, जो चना वगैरह है, आपको ये सब चीज़ें लेनी पड़ती हैं, तो ये चीज़ें इतनी सस्ती नहीं होती हैं और इससे जो ओवरऑल जो एब्सोल्यूट कॉस्ट बैठता है वो बहुत ज़्यादा होता है हेल्दी डाइट के टर्म में। और अगर गरीबी होगी, अगर एम्प्लॉयमेंट नहीं होगा, पैसे नहीं होंगे, तो ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली वहाँ पर आ जाएंगी, राइट। इसके अलावा on the top of that the Asia and Pacific are the regions where obesity and being overweight among the children. एक तरफ हमने कहाँ देखा स्टंटिंग और वेस्टिंग की समस्या देखी, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि इन्हीं रीजन में, एशिया पैसिफिक रीजन में ही जो ओबेसिटी है और ओवरवेट है उसकी समस्या भी उतनी ज़्यादा बढ़ रही है, बहुत ही फास्टर रेट पर। ओबेसिटी और ओवरवेट मतलब जो बच्चे जिनकी जिनका की हाइट और उम्र से ज़्यादा वजन हो जाए, बीएमआई वगैरह ज़्यादा हो जाए, ओवरवेट हो जाए, तो ये सब समस्याएं भी बहुत बड़ी समस्या होती है अपने आप में। तो we are facing two two pandemics and यहाँ पे एक तो COVID 19 की वजह से कई सारी प्रॉब्लम्स हैं, हेल्थ टोल आप देख ही रहे हैं किस तरीके का है, लाइवलीहुड क्रैश हो गया है, हंगर, ये सारी समस्याएं बढ़ती जा रही हैं। और ऐसे में हमने एक टारगेट लिया हुआ है, वो क्या टारगेट है, sustainable डेवलपमेंट गोल को अचीव करने का 2030 तक। और उसमें दूसरा वाला जो गोल है वो क्या बताता है, वो इसी चीज़ पर निर्भर है, tackling them with a They require new ideas and most and more robust political will. तो अगर हमें एस डी जी टू को अचीव करना है, हंगर को इरेडिकेट करना है, तो उसके लिए हमें ऑब्वियसली एक अच्छा पॉलिटिकल विल और ये नए नए और अच्छे आइडियाज़ की ज़रूरत पड़ रही है। सो, ये चीज़ होनी चाहिए। And past progress was the sustain and the bring being trickle down effect. देखिए ये याद रखिएगा, ट्रिकल डाउन इफेक्ट क्या होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। ये जब हम पॉवर्टी एरेडिकेशन की बात करते हैं, पॉवर्टी ख़त्म करने की बात करते हैं, तो वहाँ पे कई तरीके के अप्रोच हो सकते हैं। उसमें से एक अप्रोच ये भी है, ट्रिकल डाउन थ्योरी है। इसमें क्या होता है कि आप जब ऊपर के तबके के लोगों का इनकम बढ़ा देते हैं, तो जो लोग हाई क्लास इनकम के पीपल हैं उनका अगर इनकम बढ़ेगा तो वो क्या करेंगे, वो ज़्यादा टैक्स पे करेंगे गवर्नमेंट को, ओके। और जब वो ज़्यादा टैक्स गवर्नमेंट को पे करेंगे तो यहाँ पे फिर ये गवर्नमेंट क्या करेगी, उस पैसे को इन्हीं वल्नरेबल सेक्शन में खर्च करेगी, क्योंकि ये फिर जो सोशल सेक्टर या अदर स्कीम्स हैं वहाँ पर उसको निकालेगी और ज़्यादा पैसे आएंगे तो उस पर खर्च करेगी। इसका मतलब है कि यहाँ से पैसे जो हाई इनकम क्लास के लोग हैं वो इस तरीके से पैसा यहाँ पहुँच जाएगा। ये है ट्रिकल डाउन अप्रोच। लेकिन राइटर का ये मानना है कि ये अभी फेल हो रहा है कहीं ना कहीं, क्योंकि इसमें जाहिर सी बात है बहुत समय लगता है। बीच में आप देखिए अलग अलग तरीके से लोग टैक्स इवेजन वगैरह का कॉन्सेप्ट लेकर के आ जाते हैं, तो बहुत सारी समस्याएं बीच में होती है। तो हमें एक अदर वे फाइंड आउट करना पड़ेगा जहाँ पे हमें डायरेक्ट डायरेक्ट जो बेनिफिशियरी है उनसे जो जुड़ना होगा और उनके लिए जो एफिशिएंट प्लान्स प्रोग्राम्स हैं वो लाने होंगे। तो increasing efficiency to reduce losses, हमें एफिशिएंसी को बढ़ाना होगा, लॉसेस को कम करना होगा, and and improving the quality of products available storage facility which are the critical to the uh, flows of health foods and income to those who produce them. तो जो उस फूड को प्रोड्यूस कर रहे हैं उनके लिए इनकम जनरेट करना होगा, उस फूड की जहाँ पर स्टोरेज हो रही है उसके लिए इनकम जनरेट करना होगा। तो इस तरीके से हमें इंक्लूसिव अप्रोच अपनाना होगा। तो ट्रिकल डाउन के जो अपोजिट हम अगर वर्ड देखना चाहें तो कहीं ना कहीं वो इंक्लूसिव ग्रोथ को आप ले सकते हैं। इंक्लूसिव ग्रोथ का मतलब होता है कि लोअर स्टेटा से डेवलपमेंट होना, मतलब आप जब कोई भी स्कीम लेकर के आएँ, कोई भी डेवलपमेंट करें, तो वो डेवलपमेंट जो है वो यहाँ तक पहुँच जाए उस सोसाइटी में, that is the inclusive approach. Inclusive access को लाने की ज़रूरत है अभी इस समय में। तो rural supply chain is also crucial. तो रूरल सप्लाई चेन को कैसे एक्सपैंड किया जाए, कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, ये सब बहुत ज़रूरी है। So the Food and Agriculture Organization of United Nations has recently launched new comprehensive COVID nineteen response recovery programme. याद रखिए ये इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना जो लोग एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए। एफ ए ओ ने अभी हाल ही में लॉन्च किया है, एफ ए ओ ने हाल ही में लॉन्च किया है।
देखिए क्या नाम है इसका, a new comprehensive COVID nineteen response and recovery programme. Okay, इसमें क्या होता है, इस इसके नाम से देखिए क्लियर हो जाएगा कि कोविड नाइन्टीन को लेकर के एक प्रॉपर रिस्पॉन्स और रिकवरी प्रोग्राम को लॉन्च करना है। So to provide an agile and coordinated global response aimed at ensuring access to nutritious food for everyone by mobilizing all form of the resources partnership at country and regional level. तो एफ ए ओ के द्वारा, एफ ए ओ का काम ही है, यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी हमने डिस्कस किया था, बहुत पुरानी एजेंसी है एफ ए ओ, और इनको बनाया ही गया है इन्हीं जो ओवरऑल वर्ल्ड में अगर फूड की क्राइसिस आती है या क्या प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए, इन सभी चीज़ों के लिए न्यूट्रिशंस का क्या लेवल होना चाहिए, तो इसके लिए एफ ए ओ काम करती है। और इसी को टारगेट करते हुए अभी नया एक स्कीम और प्रोग्राम लेकर के आया, इसका नाम है new comprehensive COVID nineteen response and recovery programme. इसमें न्यूट्रिशियस फूड्स को प्रोवाइड किया जाएगा बच्चों को एंड कंट्री के अलग अलग कंट्री को इसमें पार्टनरशिप लेवल पर लिया जा रहा है। इसके अलावा दूसरा एक कॉन्सेप्ट है, याद रखिएगा, यूनाइटेड नेशंस का है, बिल्ड बैक बेटर। ओके, ये किसका है, यूएन का है। तो क्वेश्चन आ सकता है यहाँ प्रीलिम्स में इस बार ही आ सकता है कि build back better was in news associated with what. तो ये यूएन एजेंडा के तहत इसको लॉन्च किया गया है। एसडीजी को कैसे अचीव करना है ये इसका मुख्य उद्देश्य है। New programme aims to mitigate the immediate impact of the pandemic. Pandemic का जो जो इम्पैक्ट हुआ है उसको कैसे एड्रेस किया जा सकता है, कैसे मिटिगेट किया जा सकता है, इसके लिए ये बिल्ड बैक बेटर का एजेंडा लेकर के आई United Nations. And the long term resilience of the food system and livelihood. तो आज दो चीज़ों पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है हर जगह पर। एक तो क्या है, फूड, फूड सिक्योरिटी, जहाँ पर इनसिक्योरिटी में फूड की सिक्योरिटी, और दूसरा लाइवलीहुड, ताकि लोग जो हैं वो उस फूड को अवेल कर सकें, अपना एक अच्छा लाइफस्टाइल जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसको गेन कर सकें। इसके लिए फूड और लाइवलीहुड दोनों के लिए काम किया जा रहा है हर जगह पर। तो मेन अभी ये उद्देश्य है कि लाइवलीहुड को कैसे सिक्योर करें और फूड जो क्राइसिस है उसको ख़त्म करके फूड अवेलेबिलिटी को कैसे लेकर के आएँ। ओके, तो इस चीज़ पर फोकस करना है। And small holder farmer to produce nutritious food without fear of crop failure. तो हमें इसके लिए क्या करना होगा, फूड के लिए आप ध्यान से सोचिए आपको कहाँ जाने की ज़रूरत है। फूड के लिए आपको फार्मर के पास जाने की ज़रूरत है। अब आप फार्मर को यहाँ पर हेल्प करो। अब फार्मर को हेल्प किस तरीके से मिल सकता है, फार्मर की जो अपनी इनसिक्योरिटीज़ है उसको ख़त्म कर दो। मान लो कि वो न्यूट्रिशियस फूड उगाते हैं, लेकिन यहाँ पर उनको उसी तरीके से सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी होगी। आपका क्रॉप फेलियर होगा तो हम आपको इंश्योरेंस करेंगे, आपका क्रॉप फेलियर नहीं होगा इसके लिए हम आपको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हैं, आपके जो क्रॉप्स होंगे उनको सही दाम पर ख़रीदा जाएगा, इसके लिए हम आपको एमएसपी प्रोवाइड कर रहे हैं पहले से। तो ये सारी चीज़ें अगर हम बदलाव करते हैं, फार्मर जो स्मॉल होल्डर फार्मर हैं, क्योंकि उनको अगर नुकसान होता है तो जाहिर तौर पर उनका बहुत बड़ा नुकसान होता है, तो इसमें उनको शामिल करने की ज़रूरत है, उनको इंक्लूड करने की ज़रूरत है इस पूरे मुहिम में। और फाइनेंशियल रिसोर्स, टेक्नोलॉजी, इनोवेशंस, इन सब के माध्यम से हम वहाँ तक पहुँचेंगे तो अपने आप जो फूड सिक्योरिटी है उसको हम अचीव कर सकते हैं।
Other than that Asia Pacific region is dynamic as it is large. Asia Pacific region तो छोटा सा रीजन तो है नहीं, आप देखिए तो पूरा का पूरा वर्ल्ड इसमें अगर एक पार्ट को छोड़ दिया जाए तो समा जाता है एशिया पैसिफिक रीजन में। तो इतना डायनेमिक है, लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम्स भी इतनी सारी हमें समझ में आ रही हैं। तो it has some of the best agriculture scientist institutions and innovative ideas. तो जिस तरीके से प्रॉब्लम्स हैं, वहीं दूसरी तरफ इस पूरे रीजन में प्रॉस्पेरिटी भी है in terms of agriculture scientist, institutions, innovations. और इसमें आपको नाम पता होगा ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये जो आपके एशियन कंट्रीज़ हैं, इसके अलावा India, Japan, South Korea, Singapore, ये सारे देश बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। And virtually every country in between and innovators are proving that everyone can benefit of the new technology and science. जिस तरीके से अभी अभी आप देखें COVID-19 के दौरान वर्चुअल मीटिंग्स हो रही हैं, हर, हर मुद्दे पर बात हो रही है, तो इस तरीके से सारी कंट्री अगर ये मिल करके चाहें तो इन प्रॉब्लम्स को बहुत ही आसानी से रिजॉल्व कर सकती हैं। और कुछ एग्जांपल्स भी ये दे रहे हैं कि जब ड्रोन को डिप्लॉय करने की बात आई कि फ्लड मॉनिटर करने के लिए ड्रोन को डिप्लॉय किया जाए, है ना, फिर पेस्ट रिस्क के लिए ड्रोन को वो किया जाए, फिर smartphone application that can identify plant disease, ये भी आ चुका है कि आप स्मार्टफोन में एक एप्लीकेशन डाल करके आप प्लांट की डिजीज़ का पता लगा सकते हैं। फिर ऐसे कई सारी चीज़ें हैं, जब आप सॉयल हेल्थ कार्ड की बात करते हैं तो वहाँ पर भी कई सारे टेक्नोलॉजीज़ को इंट्रोड्यूस किया गया है। तो फार्मर या एग्रीकल्चर के सेक्टर में बहुत सारे इनोवेशंस हो चुके हैं ऑलरेडी, और उसको और अच्छे से इंश्योर किया जाना चाहिए। मॉनिटरिंग का, न्यूट्रिशन मॉनिटरिंग और स्मार्ट परचेजिंग का कॉन्सेप्ट भी इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए, जो कि ऑलरेडी है। And there is no time to waste, और आपके पास इतना समय नहीं है कि आप वेस्ट कर सकें। सो, सभी लोगों को एक प्लेटफॉर्म पर लाया जाए, इसकी ज़रूरत है। तो सभी लोगों को प्लेटफॉर्म का मतलब है गवर्नमेंट होनी चाहिए, एकेडमिक्स रिसर्च के लिए होनी चाहिए, प्राइवेट सेक्टर को इंक्लूड कीजिए बिकॉज पैसे की ज़रूरत पड़ेगी, यूएन एजेंसीज आपके साथ होनी चाहिए ताकि इंटरनेशनल लेवल पर इसको रिकॉग्नाइज़ किया जा सके, एंड सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन तो बिल्कुल होने चाहिए ताकि ये पता लगा सके कि किस तरीके का प्रोग्राम है, क्या है। तो हर किसी को एक के एक्सपीरियंस को लेते हुए, and the people who bring us the food we eat, the small holders, और जो फार्मर्स हैं उनको हम कैसे छोड़ सकते हैं, तो इन सभी को लेते हुए एक प्रॉपर इस पेंडेमिक को के रोकथाम के लिए हमें प्रयास करना चाहिए। And the F A O has rolled out hand in hand initiative. अब देखिए अंत में जो कंक्लूजन है वो बहुत ही बेहतरीन है, इसको याद रखिएगा। हैंड इन हैंड एक्सरसाइज भी होता है, याद है आप लोगों को? तो बताइएगा हैंड इन हैंड एक्सरसाइज कौन कौन से देश के बीच में होता है, कंफ्यूज ना हो इसीलिए।
यहाँ पे इस बात का पता लगाना ज़रूरी है कि ये जो Hand-in-Hand initiative है ये एफ ए ओ के द्वारा चलाया गया है। तो एग्जाम में पता चला Hand-in-Hand initiative आया तो हम कंफ्यूज होकर जल्दी में एक्सरसाइज समझ जाएं, तो ये वो नहीं है, ये एफ ए ओ के द्वारा लाया हुआ एक इनिशिएटिव है जिसमें कि जो चैलेंजेस वगैरह हैं उनका क्या कलेक्टिव अप्रोच हो सकता है और कैसे उसको ठीक किया जा सकता है इस एशिया पैसिफिक रीजन में, उसके लिए एफ ए ओ काम कर रही है, which will be virtually hosted by Bhutan. और इसको भूटान के द्वारा वर्चुअली यानी कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर होस्ट किया जाएगा। Perfect opportunity for the 46 members. तो जो एफ ए ओ के मेंबर्स हैं सारे, उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि एक दूसरे के साथ मिलकर के रिसोर्सेज को आगे कैसे और यूज़ करना है इसके लिए काम कर सकती है। और एग्री फूड सिस्टम को जब हम ट्रांसफॉर्म करेंगे और अच्छा बनाएंगे तो हमारी कई सारी परेशानी एक साथ रिजॉल्व हो जाएंगी। आई होप ये वाला आर्टिकल आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगले आर्टिकल पर चलते हैं और अगला आर्टिकल यही वाला है, India aims at India must aim for wider consumer base, direct public accordingly. Okay, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें, चलिए शुरू करते हैं। India entered the pandemic declining growth and limited scope for conventional and large fiscal stimulus. पता समझ में आ गया होगा। अभी रिपोर्ट्स जितनी भी आ रही हैं वहाँ पर हमें क्या पता चल रहा है, अभी आरबीआई ने हाल ही में ये बताया कि भारत में स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है और जीडीपी जो फिस्कल डेफिसिट है ये तो बहुत बढ़ गया है, जीडीपी ग्रोथ निगेटिव में जा जा चुका है। तो स्थिति ये है ना तो फिस्कल स्टिमुलस का ज़्यादा अप्रोच है। फिस्कल स्टिमुलस का मतलब बताइए, यहाँ पर मैंने आपको पहले बताया था, फिस्कल स्टिमुलस में ऐसा होता है कि जब आप स्टिमुलेट करने के लिए किसी भी चीज़ को ट्रिगर करने के लिए कोई काम करते हैं, फिस्कल स्टिमुलस मतलब हो गया कि जब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को बढ़ाती है कहाँ पर, मार्केट में, ताकि जो डिमांड है वो बढ़ सके। डिमांड कैसे बढ़ेगा, जब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करेगी तो लोगों के पास पैसा पहुंचेगा ना। तो एक्सपेंडिचर कैसे करेगी गवर्नमेंट, जैसे कि कुछ स्कीम लॉन्च कर देगी कि चलो अभी सबके जितनी भी महिलाएं हैं सबके अकाउंट में हज़ार रुपये जाएंगे पर मंथ, तो महिलाओं के पास हज़ार रुपये पहुंच जाएंगे तो वो फिर खर्च करेंगी उसको। फिर अभी गवर्नमेंट बोल दे कि एक और हम प्रोजेक्ट लेके आए हैं किसानों के लिए कि आपके अकाउंट में अब मंथली बेसिस पर पैसा जाएगा कोविड की वजह से। तो ये सब जब ये इसको क्या किस में कंसिडर करेंगे हम, फिजिकल स्टिमुलस में करेंगे। और इसका स्पेस नहीं है सरकार के पास, ऐसा कह रहे हैं राइटर, क्योंकि ये जो फिजिकल स्टिमुलस आप करते हो, जब आप गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करोगे तो ये भी तो देखना पड़ेगा कि आखिर ये गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कहाँ से कर रही है, क्या इतना रेवेन्यू आया है गवर्नमेंट के पास, आपके पास पैसे आएंगे तभी तो आप खर्च करोगे। तो अगर ये रेवेन्यू नहीं आया है तो इसका मतलब है कि गवर्नमेंट अब क्या करेगी, बोरोइंग करेगी, कहीं से उधार लेगी तभी तो खर्च करेगी। तो रेवेन्यू नहीं आया है ये मैंने क्यों बोला, क्योंकि अभी हमने कई सारे रिपोर्ट में पढ़ा है कि जो इनकम टैक्स का बेस है वो मतलब इनकम टैक्स बहुत कम दिया गया है सरकार को, इसके अलावा जीएसटी कलेक्शन बहुत कम हुआ है, ओवरऑल पैसे जो सरकार के पास टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू में पहुंचते हैं वो नहीं पहुंचे हैं। तो अब वहाँ पर जो एक्सपेंडिचर है वो उसको वो बोरोविंग करके करेगी, वर्ल्ड बैंक से पैसा लेगी या किसी और इंस्टीट्यूशन से पैसा लेगी, मार्केट से पैसा उठाएगी, तो अलग अलग तरीके से आरबीआई से लेकर के खर्च करेगी। तो यहाँ पर उसका अप्रोच नहीं है ज़्यादा, ऐसा राइटर का मानना है। इनका कहना है कि हमें ये पता चला कि जो स्लो डाउन है भारत में, उसके पीछे का कारण स्ट्रक्चरल डिमांड प्रॉब्लम का होना है, क्योंकि डिमांड एकदम से कम हो गई बिकॉज लोगों की इनकम कम हो गई। तो इस चीज़ को हम एड्रेस पीस मिल एड या ट्रांसफ़र से नहीं कर सकते। पीस मिल एड मतलब आप, आप जो टुकड़े टुकड़े में एड्स प्रोवाइड कर रहे हैं, आप जो छोटे छोटे सहायताएं पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, इससे आप इतने बड़े स्ट्रक्चरल डिमांड की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते। इसके लिए आपको कुछ अच्छे अप्रोच लाने की ज़रूरत पड़ सकती है। And consumer growth provides limited scope for sharp recovery over the medium term, and with or without the pandemic, the, the prescription of for long term growth remain the same. So broaden the consumer base by empowering the low and middle income consumer rather than pushing consumption itself. ध्यान दीजिए क्या कहा जा रहा है इसमें। कहा जा रहा है कि जब हम कंज्यूमर बेस को बढ़ाएंगे, ब्रॉड करेंगे, राइट, जब कंज्यूमर बेस कैसे बढ़ेगा, कंज्यूमर मतलब खरीदने वाला, वो कैसे बढ़ेगा जब उनके पास पैसा आएगा। तो अगर यहाँ पे हम ये देखें कि किस तरीके से हम उनके इनकम को इंक्रीज़ कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, और हम ये कंज्यूमर बेस बढ़ाएंगे तो इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। And the policy focus need to shift towards the rebuild and recover. ध्यान दीजिएगा, ये रिलीफ फेज चल रहा है ना अभी, कि अभी हर जगह पर रिलीफ पैकेजेस दिए जा रहे हैं। एमएसएमई को बचाने के लिए रिलीफ पैकेज, एनपीए हो रहा है तो वहाँ पर रिलीफ पैकेज, इंसॉल्वेंसी में अभी कंपनियों को नहीं इंसॉल्वेंट किया जाना है, वहाँ पर रिलीफ पैकेज। तो कहा जा रहा है कि रिलीफ पैकेज की बजाय आपको अब रीबिल्ड और रिकवर की बात करनी होगी कि रिकवर कैसे किया जाए, रीबिल्ड दोबारा से कैसे बनाया जाए, कैसे उनको एग्जैक्टली ऊपर उठाया जाए। And the sharp contrast to growth seen over the past ten to fifteen years. अब ये जो रियल जीडीपी ग्रोथ है भारत में, रियल जीडीपी ग्रोथ पता है क्या होता है आपको? तो जीडीपी ग्रोथ हम दो तरीके से देख सकते हैं, एक करंट प्राइस पर, एक कांस्टेंट प्राइस पर। कांस्टेंट प्राइस मतलब जो हम बेस ईयर फिक्स करते हैं। बेस ईयर क्या है अभी? ग्यारह बारह बेस ईयर है। तो बेस ईयर से जब आप निकालते हो जीडीपी ग्रोथ को तो आपका वो कांस्टेंट प्राइस होता है और वो रियल ग्रोथ माना जाता है। और जब हम नॉमिनल पर देखते हैं तो वो अभी इसमें इन्फ्लेशन जुड़ा हुआ होता है, तो महंगाई में आप जब अभी निकालोगे तो वो हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा दिखे ग्रोथ, लेकिन अगर जेनुइनली हम उसमें इन्फ्लेशन को माइनस कर देंगे तो ग्रोथ नीचे चली जाएगी। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो रियल जीडीपी ग्रोथ है वो अभी बहुत कॉन्ट्रास्ट, बहुत ही नीचे चला गया है, कॉन्ट्रैक्ट हो गया है अगर हम दस से पंद्रह सालों का देखें तो।
और ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। And it was marked by three phases. तो तीन अलग अलग फेजेस में क्या क्या हुआ। The growth was driven by the domestic investment and global growth. दूसरा था the post global financial crisis stimulus phase, and तीसरा था लिवरेज कंजम्पशन फेज। तो पहला क्या हुआ, पहला तो इन्वेस्टमेंट वगैरह खूब बढ़ा, ठीक है, तो इन्वेस्टमेंट वगैरह बढ़ने से ग्लोबल ग्रोथ आई। दूसरी दूसरी बार क्या हुआ, जब फाइनेंशियल क्राइसिस आई थी आठ वगैरह में, तो वहाँ पे स्टिमुलस पैकेज को खूब लाया गया और भारत में उसका प्रभाव ज़्यादा नहीं पड़ा था फाइनेंशियल क्राइसिस का, और वहाँ से फिर ग्रोथ आया। और फिर तीसरा हुआ कंजम्पशन फेज में ग्रोथ देखने को मिला। But the economy estimated to have lost around twenty to twenty eight trillion due to the lockdown. और लॉकडाउन ने आकर के सब कुछ इधर से उधर कर दिया। अच्छा खासा लोगों का नुकसान हुआ है, हर किसी का नुकसान हुआ है, हर एक सेक्टर का, क्योंकि सब कुछ बंद हो गया था। जो चीज़ें एसेंशियल चीज़ें खुली भी थी तो वहाँ पर सप्लाई कंस्ट्रेंट था बहुत ज़्यादा। तो इस तरीके से जो ये लॉकडाउन की वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुई हैं सारे क्षेत्र। And so why can't the government just spend to revive growth. क्या कहा जा रहा है कि why can't the government just spend to revive growth. यहाँ पे आप बचा क्यों रहे हो, आप उसको ग्रोथ पर क्यों नहीं स्पेंडिंग कर रहे हो। और उसके लिए अब ये क्या बताते हैं that first of all like likelihood that the temporary income coupled with the job income uncertainty. तो जब हम टेम्प्रेरी बेसिस पर बात करेंगे तो क्या होता है यहाँ पर, लोगों की जॉब में काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी है, किसी की नौकरी है, किसी की जा रही है, तो इस तरीके से लोग अब इतने अनसर्टेन हो गए हैं कि वो खर्च नहीं करना चाह रहे हैं। ये तो हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है। दूसरा है the physical situation was weak. मैंने अभी जस्ट आपको बताया कि सरकार के पास इतने इतना स्पेस ही नहीं है कि वो खर्च कर सके, बिकॉज पेंडेमिक के पहले की भी जो हालत थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी, स्लो डाउन ऑलरेडी चल रहा था। तो ये सारी दिक्कत है यहाँ पे। And it is easy to prescribe. अब बहुत ही आसानी से लोग कह देते हैं कि हमें प्रिंटिंग मनी पर चले जाना चाहिए, राइट, और आरबीआई पैसे छाप दे और यहाँ से फिर हम मार्केट में स्पेंड कर दें और फिर वहाँ से ग्रोथ आ जाए, इनकम बढ़ जाएगी लोगों की। लेकिन ये इतना आसान नहीं होता है। स्पेंडिंग के लिए मनी को प्रिंट करना आपकी इकोनॉमी को डैमेज कर सकता है, बहुत बुरी तरीके से डैमेज कर सकता है। बिकॉज जो डेट टू जीडीपी रेशियो है, इसको मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया था, डेट टू जीडीपी रेशियो क्या होता है। इसका मतलब है कि आपके यहाँ पे जो जीडीपी ग्रोथ है और आपका जो आपके ऊपर जो कर्ज है, जो डेट है, उन दोनों के बीच का रेशियो कितना है। तो आप अपने आप को डेवलप्ड कब कहोगे, जब आपके पास कर्ज कम होंगे ना। पता चला कि आपके पास बहुत पैसे हैं लेकिन आप पूरी तरीके से कर्ज में डूबे हुए हुए हो बिकॉज आप उनको वापस नहीं कर रहे हो। तो इसका मतलब आप रियल टर्म में डेवलप्ड नहीं हो। आपको अपने पैसे को पहले उनको वापस करना होगा, तो फिर आपको देखना होगा कि आपके पास कितना स्पेस बचा है। लेकिन भारत में तो स्थिति ये है कि ये 85% तक जा चुका है, मतलब यहाँ पे जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वो बढ़ता जा रहा है और ये बताता है कि जो फिजिकल डेफिसिट है वो अभी जो रिसेंट रिपोर्ट आई है उसमें 12 परसेंट पर पहुंचने के आसार हैं। अगर स्टेट का भी कैलकुलेट करेंगे तो ये 12.5 परसेंट पर पहुंच सकता है, जो fiscal G fiscal deficit to GDP ratio निकाला गया है। ओके, तो यानी कि फिस्कल स्पेस बहुत कम है अल्टीमेटली ये कहा जा रहा है। Now the set of base for any kind of stimulus any kind of stimulus it should be well targeted and have multiplier effect. Multiplier effect मतलब यहाँ पे इतना अच्छा हम टारगेट फिक्स करें किसी भी स्टिमुलस का जिसके एक नहीं बल्कि कई सारे एक साथ, कहते हैं ना दो से तीन काम बन जाना, वैसे ही इसके जो इम्पैक्ट हो, जो इफेक्ट हो, वो मल्टीप्लाई होना चाहिए, तभी हमें उस स्टिमुलस का फ़ायदा मिल पाएगा। And we argue that the India India needs to, देखो यहाँ पे एक रिपोर्ट का जिक्र कर रहे हैं ये कि रिसेंट एक रिपोर्ट आई है इंडिया इकोनॉमिक रिबूट, ठीक है। इसमें क्या कहा गया that India needs to broaden its consumer base. इसमें कहा गया कि कंज्यूमर बेस को बढ़ाया जाना चाहिए भारत में 10 से 20 परसेंट ऑफ इट्स पॉपुलेशन। अगर आपको लॉन्ग टर्म ग्रोथ प्रोस्पेक्ट करना है तो अपने पूरे पॉपुलेशन का 10 से 20 परसेंट जो जो top ten to twenty percent population है वहाँ पे हमें कंज्यूमर बेस को बढ़ाना होगा। And can not happen with the regular dose of consumption stimulus but the creating steady and well paid employment from the bottom in the middle segment. ये जो हम डेली डेली का नया नया स्कीम लेकर के आते हैं और हमें लगता है कि इससे बहुत फ़ायदा मिल जाएगा, तो इससे कुछ नहीं होने वाला है। हमें एक वेल पेड एम्प्लॉयमेंट की एक कहते हैं ना कि जिसे आप मान लीजिए स्किल डेवलपमेंट में आप कौशल योजना लेकर के आते हैं, आप लोगों को स्किल डेवलपमेंट दे रहे हैं, ठीक है, तो इससे उसके पास स्किल तो आ गई, लेकिन स्किल लेने के बाद उनके पास जॉब नहीं रहेगी, तो जॉब अगर नहीं मिल रही हो उनको तो उनका फ़ायदा नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर सरकार को एक साथ एक ऐसा पेड एम्प्लॉयमेंट प्रोजेक्ट लेके आना चाहिए। जैसे आपने मनरेगा प्रपोज किया, मनरेगा में आपने थोड़ा और उसमें इन्वेस्टमेंट कर दिया, लेकिन उससे क्या हुआ, उससे लोगों को सौ दिन की गारंटी तो मिल गई, बट सौ दिन में भी क्या हुआ, वो पूरी तरीके से सौ दिन का नहीं होता है। दूसरी चीज़, आप कोई भी और रोज़गार लेकर के आ रहे हैं तो आपने उसको बहुत ही लिमिटेड कर दिया है। तो यहाँ पर बॉटम से लेकर के मिडिल सेगमेंट तक को एक अच्छा एम्प्लॉयमेंट अगर दे दिया जाए तो उस स्टिमुलस का देखिए मल्टीप्लायर इफेक्ट होगा। इससे क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट भी कम होगा, लोगों की इनकम बढ़ेगी, इनकम बढ़ने से डिमांड जनरेट होगा, जैसे डिमांड जनरेट होगा तो ग्रोथ अपने आप दिखने लग जाएगा। तो ये सब चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, इसके जो बेसिकली क्रिटिकल टर्म्स हैं ये सब हमें पता होने चाहिए। अब हमें कोई भी चीज़ अगर मान लीजिए मार्केट में हमें अगर अपनी पब्लिक के लिए, पीपल के लिए कुछ काम करना है, तो सबसे पहले हमें एक अच्छे डाटा की ज़रूरत होनी चाहिए और डाटा को हम प्रॉपरली सर्वे से पता लगा सकते हैं कि अभी जो प्रेजेंट टर्म में कंडीशन है वो क्या है, डेमोग्राफिक डिविडेंड क्या है, कितना, क्योंकि अगर डेमोग्राफिक डिविडेंड आपके पास इतना ज़्यादा है बट उसमें अनसर्टेनिटी है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। India's long term investment attractiveness को यहाँ पर ध्यान देना होगा और कैसे आप अपने लेबर मार्केट को रोबोस्ट कर सकते हैं, that I mean will create the major role. और P L, P L F S का जो डाटा आया था, अठारह उन्नीस का जो रिपोर्ट आई थी, इसमें क्या बताया गया that twenty four percent of workforce in the regular wage और the salary category. However, within this segment, forty percent do not have written contract. ध्यान दीजिएगा। तो आपको मैंने एक बताया था इसी पी एल एफ एस के रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली कि सिर्फ देखिए पूरे नाइन्टी परसेंट जो वर्कफोर्स है, लेबर फोर्स है भारत का, वो इनफॉर्मल सेक्टर के लिए है, इनफॉर्मल सेक्टर में काम कर रहा है आज, ठीक है। तो इनफॉर्मल सेक्टर में काम करने का मतलब ही हो गया एक अनसर्टेनिटी। इसका मतलब वो है लोगों के पास कोई सोशल सिक्योरिटी और सुविधाएं मौजूद नहीं है, जिसका इम्पैक्ट आपने अभी अभी देखा जब लॉकडाउन हुआ था तो माइग्रेंट वर्कर की स्थिति क्या हो गई थी। तो यहाँ पर इन चीज़ों को, इन डाटा को हमें ध्यान में रखते हुए पॉलिसी मेकिंग करनी चाहिए। The safe cohort of India's workforce is extremely small. The highest risk from the economic shock will be the casual or self-employed labor and in some cases even regular wages or salaried worker who are not part of the formal sector. तो क्या हो रहा है, कुछ लोग जो फॉर्मल सेक्टर में काम करवा भी रहे हैं ना, तो वो उनको कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर हायर कर लेते हैं और उनको रिटर्न कॉन्ट्रैक्ट देते नहीं हैं। तो ऐसा, ऐसा होता है कि फिर वो भी इनफॉर्मल सेक्टर के ही पार्ट हो जाते हैं क्योंकि उनको रेगुलर सैलरी वगैरह उस हिसाब से नहीं मिल पाती है। So when it is a business as usual but become a substantial risk for consumption rate growth in the aftermath of crisis. तो इस सारी चीज़ों को हमें ध्यान में रखना है, रूरल सप्लाई चेन को फोकस करना है। इसी रिपोर्ट ने एक और भी चीज़ इंडिकेट किया था कि जो रूरल नॉन एग्रीकल्चर वर्कफोर्स है वो पचास प्रतिशत है, पैंतीस प्रतिशत तक ये अर्बन वर्कफोर्स हैं जो कि कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में इंगेज हैं। ध्यान दीजिएगा, कंस्ट्रक्शन और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जो इंगेज लोग हैं उसके पचास प्रतिशत लोग कहाँ से आते हैं, रूरल नॉन एग्रीकल्चरल वर्कफोर्स हैं, एग्रीकल्चर वर्कफोर्स नहीं है वो, और पैंतीस परसेंट अर्बन वर्कफोर्स से आ रहे हैं। ओके, नाउ अब क्या करना चाहिए, तो अब हमें उन पर फोकस करना चाहिए कैसे हम इंफ्रा और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे अच्छा काम कर सकते हैं। तो ये जो दो पिलर है भारत में, मैन्युफैक्चरिंग और इंफ्रास्ट्रक्चर का, इस पर इस, इस पर जो इतनी बड़ी, इतनी बड़ी लेबर फोर्स काम कर रही है, इसके लिए हमें किस किस चीज़ पर फोकस करना चाहिए। तो पहले तो हमें लेबर, लेबर रिफॉर्म पर फोकस करना चाहिए, right. Reducing the compliance burden, compliance burden को आप कम कीजिए। प्रमोटिंग एक्सपोर्ट ओरिएंटेड सेक्टर, जिससे एक्सपोर्ट ज़्यादा होता है उस सेक्टर को प्रमोट करेंगे तो ओवरऑल फ़ायदा होगा, करंट अकाउंट डेफिसिट कम होगा, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, जो आत्मनिर्भर भारत का सपना है वो पूरा होगा, तो बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी। And government has been pushing for electronic manufacturing and import substitution.
in some sectors. तो कहीं कहीं पर गवर्नमेंट क्या कर रही है, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन भी कर रही है और ये, ये सारी कहीं ना कहीं एक आप इनडायरेक्टली जो प्रोटेक्शनिज्म मेजर्स हैं उनकी बात कर सकते हैं कि वो उस तरफ लगाया जा रहा है। And however the policies should not become too inward looking such that export promotion become difficult. तो आप ऐसे पॉलिसीज़ को बनाइए जिससे कि आपका एक्सपोर्ट भी बूस्ट हो। आप अगर ऐसी पॉलिसीज़ बनाएंगे जिससे कि एक्सपोर्ट बूस्ट नहीं होगा तो फिर ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला नहीं है। और सबसे अच्छी बात क्या है कि आप इंफ्रा पर अगर इन्वेस्ट करते हैं, इंफ्रा मतलब आप road, railway, health care, education facilities, इन सब चीज़ों को अगर आप रीबिल्ड करते हैं तो इस स्पेंडिंग से आप देखिए, क्योंकि ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है, इससे कैपिटल जनरेट होगा, एम्प्लॉयमेंट के साथ साथ ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आप मान सकते हैं, इससे फ़ायदा मिलेगा। To promote infrastructure creation along with the private sector participation, क्योंकि देखिए हमें पैसे चाहिए ना, तो पैसे चाहिए तो प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन आपको करना चाहिए। और इससे government need to change an economic prices for goods and service such as power, power, irrigation, public utilities, establish rule of law with minimal interference in pricing. तो अब अगर आप प्राइवेट सेक्टर को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो वहाँ पर फिर आपको इंटरफेरेंस को भी कम करना होगा इन सेक्टर्स में, और एक डेवलपमेंट फाइनेंसिंग इंस्टीट्यूशन भी यहाँ पर इन्होंने बनाने की बात कही है। और इसमें जो एसेट मोनेटाइजेशन प्रोग्राम्स है, इस तरीके के प्रोग्राम्स, ऐसे इंस्टीट्यूशंस को क्रिएट किया जाए, ऐसे मैन्युफैक्चरिंग और इन्वेस्टमेंट को फंडिंग करने के लिए। गवर्नमेंट को अभी किस अप्रोच पर जाना होगा, रीबिल्ड के अप्रोच पर जाना होगा, और इसके लिए ये जो, ये जो सेक्टर है काफ़ी अच्छा हो सकता है। And traditional sore that point such as a large infrastructure deficit and weak financial sector. तो हमें इन सब चीज़ों को देखते हुए जो पीपीपी मॉडल है उसको अप्रोच करते हुए एक पोटेंशियल ग्रोथ पर फोकस करने की ज़रूरत है आज। तो आज के बाद ये देखिए 92 नंबर क्वेश्चन से दिया हुआ है, वेस्टर्न घाट से आपसे क्वेश्चन गए हैं, ये सारे क्वेश्चन हैं 100 नंबर क्वेश्चन तक। अतुल्य इसका लास्ट सवाल है, किस चीज़ से एसोसिएटेड है। इसके बाद आपको यहाँ पे आंसर मिल जाएंगे क्वेश्चन नंबर 88 से लेकर के 100 तक। ओके, और आज ही आपको ग्रुप पर मैं सारे पीडीएफ्स आज तक के प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ से आप अपना नोट्स क्रिएट कर लेंगे। एंड मैंने जैसा कि कहा है कि आप लोग अगर कोई न्यूज़ आपको समझ में ना आए, कोई परेशानी, कोई इमेज लेकर के ग्रुप पे अपलोड कर सकते हैं, वहाँ पर हम लोग जो भी थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन उसके बारे में आपको दे दिया जाएगा। एंड बने रहिएगा उस ग्रुप पर, जुड़े रहिएगा, हम जल्द मिलेंगे, ठीक है। और उसके तब तक के लिए आप लोग न्यूज़पेपर को अच्छे से पढ़ते रहना है, आपको उसको स्किप नहीं करना है, okay. And be energetic, be positive, keep studying. Thank you so much.